टेंथ क्लास आज का हमारा टॉपिक रहेगा डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो इस डेफिनेशन या स्टेटमेंट को समझने के लिए हम इस डायग्राम को देखते हैं। जैसे बेटा ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, इस पॉजिटिव चार्ज के चारों ओर एक ऐसा स्पेस है जिस रीजन में अगर हम कोई दूसरा चार्ज लेकर जाएँगे तो हमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन महसूस होगी। आपको पता है ये पॉजिटिव चार्ज है, अगर मैं इस पॉजिटिव चार्ज के नज़दीक कोई दूसरा पॉजिटिव चार्ज लेकर आऊँ तो वो रिपल्शन होती है, अगर मैं नेगेटिव चार्ज लेकर आऊँ तो अट्रैक्शन होती है। तो जहाँ ये अट्रैक्शन और रिपल्शन होगी, जिस रीजन में होगी, जिस स्पेस में होगी, जिस प्लेस में होगी, उस स्पेस को, उस रीजन को हम इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। यानी कि इस पॉजिटिव चार्ज के चारों ओर उसका फील्ड है जिसमें अगर हम कोई दूसरा चार्ज लेकर जाएँगे तो हमें अट्रैक्शन या रिपल्शन महसूस होगी। तो ये पॉजिटिव चार्ज इसके चारों ओर उसका फील्ड है। यहाँ एक इन्फिनिटी पे यानी कि दूर एक टेस्ट चार्ज पड़ा है। टेस्ट चार्ज का मतलब यूनिट पॉजिटिव चार्ज जिसकी स्ट्रेंथ यूनिटी हो यानी कि वन हो। ठीक है, ये स्मॉल टेस्ट चार्ज है, टेस्टिंग के लिए इसको यूज कर रहे हैं और इस पे और इसका नेचर कैसा है, पॉजिटिव है। तो दूर कोई ये टेस्ट चार्ज है क्यू नोट, मैं इस टेस्ट चार्ज को दूर से यानी कि इन्फिनिटी से इस फील्ड में ले जाना चाहता हूँ। अब इसके ऊपर भी कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव, लेकर कहाँ जा रहे हो, पॉजिटिव चार्ज के पास। तो क्या होगा, ये पॉजिटिव चार्ज इस टेस्ट चार्ज को दूर करने की कोशिश करेगा। ठीक है, अब कहोगे सर ये टेस्ट चार्ज इसको दूर क्यों नहीं कर पा रहा, क्योंकि this is the main charge, source charge, इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है as compare to this test charge. Test charge का मतलब है जो नेग्लिजिबल चार्ज हो जिसको हम टेस्टिंग के लिए यूज़ करें, तो वो यूनिट पॉजिटिव चार्ज हमने यहाँ पर टेस्ट चार्ज क्यू नोट ले रखा है। इसकी स्ट्रेंथ बड़ी वीक है। ठीक है, इस टेस्ट चार्ज को जैसे ही इसके फील्ड में लेकर जाओगे, पॉजिटिव चार्ज के फील्ड में, ये पॉजिटिव चार्ज इसको रिपेल करने की कोशिश करेगा। ठीक है, लेकिन फिर भी यानी कि ये तो दूर करने की कोशिश कर रहा है पॉजिटिव चार्ज, लेकिन फिर भी आप नज़दीक लेकर जा रहे हो, तो इसका मतलब आपने यहाँ पर वर्क किया है अगेंस्ट फोर्स ऑफ रिपल्शन के, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज उस टेस्ट चार्ज को दूर करने की कोशिश कर रहा है, रिपेल करने की कोशिश कर रहा है कि ये पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करता है, लेकिन फिर भी आप इसे नज़दीक लेकर जा रहे हो, तो यहाँ पर आपने वर्क किया, work against the force of repulsion, और यही वर्क इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है। जैसे टेस्ट चार्ज को मैं ए पॉइंट पर लेकर गया, ठीक है, तो मैं तो नज़दीक लेकर जा रहा हूँ टेस्ट चार्ज के, आ, मैं तो नज़दीक लेकर जा रहा हूँ इस चार्ज के, ठीक है, लेकिन ये चार्ज उसको दूर करने की कोशिश कर रहा है, इसका मतलब मैंने वर्क डन किया। तो जितना वर्क डन मैंने किया है in moving the unit positive charge और test charge from infinity to a particular point in the electric field of another charge is known as electric potential. ठीक है, समझ में आ गया। अब इस टेस्ट चार्ज को ए पॉइंट पर लेकर आ गए, कुछ ना कुछ वर्क हुआ और ये वर्क किसके फॉर्म में स्टोर हो गया, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के फॉर्म में। तो ए पॉइंट पे पोटेंशियल कितना हुआ, V A, V is the symbol of potential. ठीक है, तो यहाँ पर आप लेकर आए, कुछ वर्क हुआ और ये वर्क किसके फॉर्म में स्टोर हो गया, पोटेंशियल के फॉर्म में, तो यानी कि वी ए आ गया। अब उसी चार्ज को मैंने फिर बी पॉइंट पे शिफ्ट कर दिया, बी पॉइंट इसके नजदीक है, टेस्ट चार्ज इस चार्ज के नजदीक है ना, पॉजिटिव चार्ज के यानी सोर्स चार्ज के नजदीक है बी पॉइंट, तो यहाँ पे तो फोर्स ऑफ रिपल्शन इस पे और ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। तो यानी कि जैसे ही मैं टेस्ट चार्ज को ए से बी पॉइंट पर अब शिफ्ट करूँगा तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ वर्क डन होगा और ये वर्क डन फिर पोटेंशियल की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर पोटेंशियल वी बी होगा, वी बी और यहाँ वी ए, और वी बी जो है पोटेंशियल ज़्यादा होगा as compare to V A, क्योंकि यहाँ वर्क डन ज़्यादा होगा, क्योंकि ये नज़दीक है, ये यहाँ पर हमें ज़्यादा वर्क करना होगा टेस्ट चार्ज को लाने में, क्योंकि ये तो दूर करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, तो V B is greater than V A, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आया, V B minus V A, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो पोटेंशियल का डिफरेंस है बिटवीन टू पॉइंट्स। तो ए और बी दो पॉइंट्स हैं, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंट है, यहाँ पोटेंशियल डिफरेंट है, तो इनके पोटेंशियल के बीच में जो डिफरेंस है उसे पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि V B minus V A कहेंगे। ठीक है, या फिर अगर ए पॉइंट यहाँ होता बी पॉइंट यहाँ होता तो हम क्या लेते, V A minus V B लेते, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो दो पॉइंट्स के पोटेंशियल का डिफरेंस होता है। समझ में आ गया सभी को? ठीक है, तो स्टेटमेंट देखें, definition of electric potential. Electric potential at a point in an electric field, यानी कि ए पॉइंट की बात कर रहे हैं, is defined as the work done in moving a unit positive charge from infinity to that point in the electric field. आगे ने भी बात, work done in moving the unit positive charge from infinity to that point in the electric field. ठीक है, तो पोटेंशियल किसके बराबर होता है बेटा, V बराबर में W अपॉन में Q, यानी कि वर्क अपॉन में चार्ज। ठीक है, चार्ज वो जिसको आप मूव करवा रहे हैं, ठीक है, और ये वर्क डन हो गया जितना आपको लगाना पड़ा, तो वर्क अपॉन में charge is equal to electric potential.
और यूनिट क्या होती है पोटेंशियल की, यानी कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की यूनिट होती है वर्क की यूनिट क्या है बेटा, जूल, चार्ज की कूलम, तो 1 जूल अपॉन 1 कूलम यानी कितना आ जाएगा, 1 जूल पर कूलम, जे सी माइनस वन, ठीक है। तो ये जो है ये यूनिट होती है पोटेंशियल की 1 जूल पर कूलम, ठीक है, और ये इक्वल होता है 1 वोल्ट के, ठीक है। तो पोटेंशियल की यूनिट क्या होती है, 1 वोल्ट। अब पोटेंशियल 1 वोल्ट यूनिट है जो कि किसके बराबर होगा, वर्क की यूनिट क्या है, जूल, चार्ज के कूलम, तो 1 जूल पर कूलम के बराबर होगा, ठीक है। अगर आपको डिफाइन करना है पोटेंशियल 1 वोल्ट किसके बराबर होगा, तो आप कहेंगे potential is said to be 1 volt when 1 joule work is done in moving the charge 1 coulomb, uh, from infinity to a particular point. मेरी बात फिर समझे, अगर आपको 1 वोल्ट डिफाइन करना है तो किसके बराबर होगा, potential is said to be 1 volt if 1 joule work is done in moving a charge of 1 coulomb from infinity to a particular point. इस तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कौन सी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। इसी तरीके से electric potential difference, electric potential difference V A minus V B, ठीक है, कैसे डिफाइन करोगे, work done per unit charge in moving a unit positive charge from point B to point A, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था कि पोटेंशियल डिफरेंस आना चाहिए V B minus V A, क्योंकि ए से बी आपने मूव करवाया था चार्ज को ना, लेकिन यहाँ पर चार्ज को आप मूव करवा रहे हो from, uh, B to point A, B to point A, इसीलिए V A minus V B है। यानी कि यहाँ इन्होंने इसके अकॉर्डिंग, ये तो मैंने अपनी तरफ से डायग्राम बनाया ना बेटा, अगर इसकी तरफ से डायग्राम सोचा जाए तो बी की जगह ए होगा, ए की जगह बी होगा, ठीक है। तो V A minus V B potential का डिफरेंस, यानी कि जिसको हम डिनोट करते हैं डेल्टा we से, इस, इसको बोलते हैं डेल्टा। डेल्टा का मतलब होता है डिफरेंस, ठीक है, डिफरेंस इन पोटेंशियल, यानी कि potential difference is equal to V A minus V B और this is equal to W upon में क्यू। और ये वर्क कौन सा है, ये वर्क वो वर्क है जो चार्ज क्यू को मूव करवाने में लगा फ्रॉम बी टू ए, यानी कि बी से ए चार्ज को आप लेकर गए जितना आपको वर्क डन करना पड़ा, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस की भी यूनिट 1 वोल्ट होती है और जो कि किसके बराबर होगा, 1 जूल अपॉन 1 कूलम, यानी कि potential and the potential difference both have the same unit, same unit होती है और ये भी स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। फॉर्मूला माइंड में रखो, डेफिनेशन माइंड में रखो और कुछ नहीं, ठीक है।
वोल्ट मीटर क्या होता है बेटा? वोल्ट मीटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है। Volt meter is a device which is use to measure potential difference, ठीक है। और वोल्ट मीटर का सिंबल क्या होता है? ये, ठीक है, समझ में आ गया बच्चे। और वोल्ट मीटर के रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है और किसी आइडियल वोल्ट मीटर की रेजिस्टेंस की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, मतलब इनफाइनाइट, ठीक है। तो ये चीज़ माइंड में रखनी है, कई बार पूछ ली जाती है कि वोल्ट मीटर हाई रेजिस्टेंस डिवाइस है या लो रेजिस्टेंस डिवाइस, आपने कहना हाई रेजिस्टेंस डिवाइस है। और रेजिस्टेंस ऑफ आइडियल वोल्ट मीटर कितना होता है? इनफाइनाइट होता है, ठीक है बच्चे। तो यहाँ तक आज आप रिवाइज करें, बाकी नेक्स्ट टाइम करेंगे।